Hello friends, welcome to Vyakhyaedu. आज इस वीडियो में बताने वाली हूँ आपको Social Science के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को, जो आपको CTET, UPTET और भी जो टीचिंग के कॉम्पिटिटिव एग्जाम हैं उसमें आपको हेल्प करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं इस वीडियो में। अगर आपको इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो आप हमें टेलीग्राम ग्रुप पर ज्वाइन करें, और अगर आपके कुछ भी क्वेरीज हैं, प्रश्न पूछना चाहते हैं तो आप हमें इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियोस की न्यू अपडेट्स चाहिए तो आप हमें यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। इसके बाद CTET की अगर आपको और भी वीडियोस देखनी है तो यहाँ पर हमारी CTET से रिलेटेड प्लेलिस्ट दी हुई है, तो यहाँ पर आप जाकर देख सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं आगे की तरफ और देखते हैं जो हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिए दिए हुए हैं, जो कि आज का हमारा टॉपिक है भारतीय संविधान से। तो हम सबसे पहले यहाँ पे पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन जो है वो है भारतीय संविधान का कौन सा भाग जो है मौलिक अधिकारों से संबंधित है। तो यहाँ पर भाग पूछा है तो इसका उत्तर है भाग तीन। अगला प्रश्न देख लेते हैं। भारत उच्चतम न्यायालय ने भारतीय संविधान के बुनियादी ढांचे का सिद्धांत दिया है, तो इसका उत्तर है केशवानंद भारती मामले में। केशवानंद भारती मामले में एक्चुअली में क्या था कि उच्चतम न्यायालय ने जो न्याय दिया था वो बुनियादी ढांचे का सिद्धांत दिया था। इसमें ये कहा गया था कि संविधान के किसी भी भाग में जो है संशोधन किया जा सकता है, परंतु संविधान का जो बुनियादी ढांचा है उसमें परिवर्तन नहीं किया जा सकता है। तो ये कहा गया था केशवानंद भारती मामले में। इसके बाद बढ़ते हैं हम प्रश्न तीन की तरफ। कौन सा निदेशक सिद्धांत विदेश नीति से संबंधित है? तो इसका जो उत्तर है वो है अनुच्छेद इक्यावन। अनुच्छेद इक्यावन में जो बात कही गई है वो बात कही गई है promotion of international peace and security की। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। जो अगला प्रश्न है वो है चौथा, कितने अनुच्छेद से कितने अनुच्छेद तक मूल अधिकारों का विवरण दिया गया है? तो इसमें अनुच्छेद पूछे गए हैं कि मूल अधिकारों का जो विवरण है कितने से कितने अनुच्छेद में दिया गया है। तो इसका उत्तर है बारह से पैंतीस तक। तो आप ध्यान रखेंगे बारह से पैंतीस तक, और जो भाग है वो इसका भाग आता है भाग तीन। अगला प्रश्न देखते हैं। पंचायती राज को सुधारने हेतु भारतीय संविधान में कौन सा संशोधन किया गया? तो इसमें तिहत्तरवां संशोधन जो है वो किया गया था, पंचायती राज से रिलेटेड है तिहत्तरवां संशोधन। और जो चौहत्तरवां संशोधन है वो नगर पालिका से रिलेटेड करता है। इसके बाद हम छठा प्रश्न देखते हैं, ग्राम पंचायत का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु सीमा क्या है? तो ग्राम पंचायत का सदस्य बनने के लिए जो न्यूनतम आयु सीमा है वो है 21 वर्ष, जो इसका उत्तर है। इसका अगला सॉरी अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं हम। किस संविधान संशोधन के अंतर्गत प्रारंभिक शिक्षा को मूल अधिकार बनाया गया? तो इसका जो उत्तर है वो है छियासीवें संविधान संशोधन के द्वारा प्रारंभिक शिक्षा को मूल अधिकार बनाया गया। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। आठवां प्रश्न, राज्यसभा में कितने सदस्यों को राष्ट्रपति मनोनीत करता है? तो इसका उत्तर है बारह सदस्यों को। राज्यसभा में जो राष्ट्रपति है वो बारह सदस्यों को मनोनीत करता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, किसने अधिकारों को संविधान का हृदय और आत्मा कहा है? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने संविधान को सॉरी तो भीम डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने अधिकारों को संविधान का हृदय और आत्मा कहा है, ये इसका उत्तर है। और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर है वो संविधान के पितामह कहे जाते हैं, फादर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन उनको बोला जाता है। अगले प्रश्न की तरफ हम बढ़ते हैं। अनुच्छेद 370 किससे संबंधित है? तो इसका उत्तर है जम्मू कश्मीर से। अगला प्रश्न देख लेते हैं, संपत्ति के अधिकार को किस प्रकार के अधिकार के अंतर्गत शामिल किया गया है? तो इसका उत्तर है वैधानिक अधिकार। तो जो संपत्ति का अधिकार है वो एक वैधानिक अधिकार है। संपत्ति का अधिकार जो पहले था वो एक मौलिक अधिकार था, लेकिन इसको फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट के थ्रू इसको हटाकर वैधानिक अधिकार बना दिया गया। इसके बाद अगला प्रश्न देखते हैं, अस्पृश्यता का अंत भारतीय संविधान में किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो इसका उत्तर है अनुच्छेद सत्रह में। अगले प्रश्न की तरफ हम बढ़ते हैं। अगला प्रश्न जो है, जीने का अधिकार किस प्रकार का अधिकार है? तो जो जीने का अधिकार है वो एक मौलिक अधिकार है, यानी कि एक फंडामेंटल राइट है। अगला प्रश्न देखते हैं, संविधान के किस भाग में कल्याणकारी राज्य की अवधारणा को महत्व दिया गया है? तो इसका उत्तर है नीति निदेशक तत्व में प्रदर्शित किया गया है। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, कितने राज्यों में द्विसदनात्मक विधानमंडल है? तो सात राज्यों में द्विसदनात्मक विधानमंडल है। अगले प्रश्न को हम देखते हैं, उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम भारतीय संसद में कब पारित किया गया? तो उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम जो है वो 24 दिसंबर 1986 को किया गया, ये इसका उत्तर है। इसका जो नारा था वो जागो ग्राहक जागो था।
अगले प्रश्न की तरफ हम बढ़ते हैं। अगला प्रश्न जो है वो है मूल कर्तव्य संविधान के भाग में किस अनुच्छेद में समाहित है? तो जो मूल अधिकार हैं वो अनुच्छेद 51 का में समाहित है, ये इसका उत्तर है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद प्रारंभिक शिक्षा को प्रत्येक बच्चे का मौलिक अधिकार बनाता है? तो इसका उत्तर है अनुच्छेद 21 ए। अनुच्छेद 21 ए के अंतर्गत प्रारंभिक शिक्षा को प्रत्येक बच्चे का मौलिक अधिकार बनाया गया। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। भारत में संसद का निर्माण किससे मिलकर हुआ है? तो इसका उत्तर है राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा, इन तीनों से मिलकर ही संसद का निर्माण होता है, क्योंकि जब भी कोई बिल आता है और जब वो कानून बनाने की एक जो प्रक्रिया होती है उसमें जो बिल है सबसे पहले लोकसभा या राज्यसभा में जाता है, फिर उसके बाद राष्ट्रपति के हस्ताक्षर होते हैं, उसके बाद ही कोई कानून बनता है। इसीलिए हम कह सकते हैं कि जो संसद का संसद का निर्माण है वो राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा से मिलकर हुआ है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। शिक्षा को संविधान के किस संशोधन द्वारा समवर्ती सूची में डाला गया? तो इसका उत्तर है बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा शिक्षा को संविधान के बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा समवर्ती सूची में डाला गया। फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको मैं एक बार फिर से याद दिलाना चाहूँगी कि अगर आपको इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो आप हमें टेलीग्राम ग्रुप पर ज्वाइन करें, और अगर आपकी कुछ भी क्वेरीज है, प्रश्न पूछना चाहते हैं तो आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। और अगर आपको वीडियोस की न्यू अपडेट्स चाहिए तो आप हमें यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें और लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। तब तक इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।